ये एक, ओहो दोस्तों आप आ गए, कैसे हो? मैं हूं आपका प्यारा दोस्त Rope hero और आपका स्वागत करता हूं Game Definition की एक और शानदार वीडियो में। तो जैसा कि आपको पता ही होगा कि आज मैं ये बॉडी शॉडी क्यों बना रहा हूं, क्योंकि हमने आज की वीडियो में मोमोज बॉस की पुंगी बजानी है। पोपो मेरी बॉडी लगभग तो बनी गई है, मगर डोलो में अभी मजा नहीं आ रहा। लेकिन आज हम तो मोमोज बॉस की पिटाई करेंगे, क्योंकि आप लोगों ने लास्ट वीडियो में जो कहा था और आपकी ख्वाहिश पूरा करना ही तो मेरा काम है। रुको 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 दोस्तों, जाने से पहले मैं ट्रेडमिल पर थोड़ी सी एक्सरसाइज तो कर लूं। और ये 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 क्योंकि भागेगा इंडिया तभी तो जागेगा इंडिया, और दुनिया में सबसे फिट लगेगा इंडिया, तभी तो मोमोज बॉस की पिटाई भी करेगा इंडिया। तो गाइस आज तो हम बॉस को भगा भगा के मारेंगे और हम लोग उसको इतना भगाएंगे जिससे उसके पसीने छूट जाएंगे। हा हा हा, फिर तो मजा ही आ जाएगा। और इस एक्सरसाइज को करने के लिए तो मुझे जिम वालों ने दिए हैं पूरे पच्चीस सौ रुपए। वाओ, आज तो मजा ही आ गया। तो चलो अब हम लोग जल्दी से चलते हैं tipson dada के पास और उनको बताते हैं कि हम लोग फाइट के लिए तैयार हो गए हैं और अब हमें वो बॉस कहां पर मिलेगा ये जल्दी से बताओ।
ओहो Rope hero, तू आ गया?
देखो tipson dada, मैं बॉडी शोडी बनाकर आ गया हूं, अब जल्दी से बता दो वो बॉस कहां मिलेगा।
ओ पागल Rope hero, तू बॉस को क्या अपने डोले से मारेगा?
नहीं tipson dada, बॉस के लिए तो मेरे थप्पड़ ही काफी है, मैं तो मारूंगा
टपाटप टपाटप टपाटप।
तो दोस्तों आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ कि आपको आज स्कूल में कितने थप्पड़ पड़े हैं। अगर एक भी नहीं पड़ा तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, इससे मुझे पता चल जाएगा कि आप बहुत ही इंटेलिजेंट हो। बोले तो ज्ञानी बाबा। ठीक है tipson dada, अब मैं जाता हूँ बॉस को मारने के लिए।
चुप हो जा, सातवीं फेल।
तुझे बॉस से लड़ने के लिए गन लेनी होगी, क्योंकि वो कोई आम बॉस नहीं है। उसने अपने मोमोज खा खा कर तेरे से भी ज्यादा पावरफुल बॉडी बना ली है। अब तो वो तुझे ऐसे उखाड़ फेंकेगा जैसे कोई खेत से मूली उखाड़ फेंकता है।
tipson dada, आप तो मुझे डरा रहे हो, तो फिर अब मैं क्या करूं?
छोटे, बॉस से लड़ने के लिए तुझे स्पेशल वाली गन चाहिए होगी, तो चल मेरे साथ, मैं तुझे सस्ते में दिलवा देता हूँ। ये देख जबरदस्त वाली मशीन गन, ये कितनी कूल है ना। तो तू ऐसा कर, इसको जल्दी से अपने थैले में डाल ले।
ओके tipson dada, देखो मैंने तो इस गन की गोलियां भी खरीद ली।
और अब जल्दी से अपने लिए आर्मर भी खरीद ले।
जो हुक्म tipson dada, देखो मैंने तो यहाँ पर जो कुछ भी था वो सब कुछ अपने थैले में डाल लिया। हा हा। तो गाइस हम थोड़े से मोटो लोव भी खरीद लेते हैं और फिर तो आज हम लोग आग लगा देंगे, आग लगा देंगे, आग लगा देंगे।
वाह, अब तो तू बिल्कुल तैयार हो गया है, तो जाकर तबाही मचा दे।
मगर tipson dada वो मुझे मिलेगा कहाँ?
Rope hero, इसका जवाब तो कोई मोमोज वाला ही दे सकता है।
तो ठीक है tipson dada. और दोस्तों अब हम लोग जल्दी से किसी मोमोज वाली रेड़ी पर चलती है, क्योंकि पिछली बार हमें पता चला था कि मोमोज बॉस तो रेड़ी पर है। और देखो यहाँ पर कोई कुछ बेच भी रहा है। अरे भैया भैया आप क्या बेच रहे हो?
मैं मोमोज बेच रहा हूँ, चटपटे रसीले मोमोज ले लो।
ओहो दोस्तों मुझे तो लगता है कि यही मोमोज बॉस है। ओह क्या तू ही बॉस है?
मैं गोलू मोलू बॉस कैसे हो सकता हूँ? मुझे घर जाने दो, वरना मैं तुम्हारी महान मोमोज बॉस से शिकायत कर दूंगा, फिर वो तुम्हारी पुंगी बजा देंगे। पौ पौ।
ओ गोलू मोलू बता दे तुम्हारा बॉस कहाँ है, वरना आज मैं तुम्हारी सारी रेड़ी तोड़ तोड़ कर भरता बना दूंगा।
मुझे घर जाना है।
मुझे अपने घर जाना है।
पहले बता तो दे।
मैं अभी बॉस को फोन करता हूँ, वो तुझे खुद ही ढूंढ लेंगे।
तो दोस्तों ठीक है, अब बॉस मुझे खुद ही ढूंढ लेगा, लेकिन वैसे जब तक ये गोलू मोलू घर जाएगा तब तक तो शाम ही हो जाएगी। बड़ा धीरे चलता है मोटू।
मैं ऐसे नहीं जाऊंगा, बचे कुचे मोमोज लेकर ही जाऊंगा।
तो ठीक है दोस्तों, जब तक मोमोज बॉस बुलाती है तब तक मैं यहीं पर बैठकर आराम करता हूँ।
मुझसे पंगा अब होगा दंगा। How how.
वाओ दोस्तों, मोमोज बॉस ने तो मुझे अपने पास बुला लिया, मगर मोमोज बॉस भागकर कहाँ जा रही हो? रुको रुको, थोड़ी बात करनी है।
लगता है मैं गैस खुली छोड़ आया, कहीं मेरे मोमोज ना जल जाए, मगर उससे पहले मेरे बच्चे तुझे मारेंगे। How how.
ओहो दोस्तों, ये छछूंदर भी ना, और मोमोज बॉस तो हमारे हाथों से निकलने की कोशिश कर रहा है। मोमोज बॉस दो मिनट रुको, मैं अभी तुम्हारी मैगी बनाता हूँ।
अपन मोमोज के सिवा कुछ नहीं खाता, दिन में मोमोज, रात में मोमोज, अगले दिन फिर से मोमोज। हाँ हाँ हाँ, तभी तो मैं इतना पावरफुल हूँ और तुम्हारी गोलियां भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। हाँ हाँ।
मगर मैं अभी शॉटगन से तेरे सारे मोमोज के अंदर छेद कर दूंगा। ढाई ढाई ढाई।
उड़े बाबा, मेरे तो मोमोज बिखर गए, तो मुझे जल्दी जल्दी मोमोज खाकर पावरफुल होना होगा। ओहो।
ओहो दोस्तों, ये मोमोज बॉस तो कुछ ज्यादा ही पावरफुल है, इससे ज्यादा पावरफुल तो वो गोलू मोलू था। और लुंगी चोर बॉस कब तक भागेगा? गाइस मुझे तो लगता है ये मोमोज भी भाग भाग कर ही बेचता होगा।
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
Rope hero मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हें मोमोज दूंगा।
नहीं चाहिए तुम्हारे जले हुए घटिया मोमोज। और लोग गाइस ये लुंगी चोर मोमोज बॉस तो गयो। और देखो गाइस मुझे तो इतने सारे पैसे मिलते ही जा रहे हैं, मगर ये तो रुक ही नहीं रहे। अब तो लगता है कि मोमोज बॉस का एम्पायर भी हमारा ही हो जाएगा। तो गाइस जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दो आरआईपी मोमोज बॉस। और ये क्या, मुझे तो एक अनोखी सी गन भी मिल गई, लगता है ये मोमोज बॉस की गन थी। चलो इसे हम ही रख लेते हैं और अब देखते हैं कि इससे होता क्या है। ओ तेरी की, ये कौन मार रहा है?
ये गन हमें दे दो।
उड़ी बाबा, इस गन ने तो भटूरे लगा दिए। वाओ, इस गन को चला डाला तो स्केलेटन बना डाला। वैसे कुछ भी कहो गाइस, मोमोज बॉस के पास बहुत ही पावरफुल गन तो थी, मगर वो इससे भी हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाया, क्योंकि आप लोग जो मेरे साथ थे। तो चलो गाइस अब हम लोग जल्दी से चलते हैं tipson dada के पास, वरना ये छोटे मोटे गुंडे हमारा टाइम बर्बाद करते रहेंगे। और देखो ये रहा tipson dada का बंगला। ओहो tipson dada,
ओ तेरी भैंस की पूंछ। Rope hero क्या तुम अभी तक सही सलामत हो? ओ, और वो मोमोज बॉस?
tipson dada, मैंने उस मोमोज बॉस की पिटाई कर दी, अब वो कभी किसी को परेशान नहीं करेगा।
Rope hero मुझे तुम्हारी बातों पर विश्वास नहीं हो रहा।
ये देखो इस बात का सबूत, मेरे हाथ में मोमोज बॉस की खतरनाक वाली गन है।
वाओ गाइस, अपने पावरफुल Rope hero के लिए एक लाइक तो बनता है। इधर ला Rope hero, जरा ये गन मुझे तो दिखा।
tipson dada, ये बहुत ही खतरनाक गन है, कोई बच्चों के खेलने की चीज नहीं जानी, किसी को लग जाए तो खून निकल आता है।
ठीक है Rope hero, अगर देनी नहीं तो प्रवचन क्यों सुना रहा है? लेकिन मुझे तो लग रहा था कि तू वापिस ही नहीं आएगा। वो मोमोज बॉस तेरी चटनी बनाकर मोमोज के साथ ही खा गया होगा।
वाह टिप्सन भैया, जब तक किसी के आप जैसे शुभ चिंतक दोस्त हो तो उसको दुश्मन की क्या जरूरत।
Rope hero, ये किसका फोन आया? हेलो, क्या कह Mafia city में एक और नया विलेन।
क्या हुआ Tipson dada, आपके होश क्यों उड़ गए?
Rope hero, तूने जो अभी अभी मोमोज बॉस को हराया है, इसकी खबर चारों तरफ फैल गई है। लोग उसके बारे में बातें कर रहे हैं। उस मोमोज बॉस से भी बड़ा एक और बॉस है जो अपनी गुंडागर्दी को शहर में बड़ी तेजी से फैलाने लग गया है और वो शहर की भोली भाली जनता की पुंगी बजा रहा है।
तो जल्दी बताओ Tipson dada, अब मुझे क्या करना होगा?
छोटे करना क्या, जल्दी से जाकर उस नए बॉस की भी धांसू वाली गन से पुंगी बजा दे।
ओके Tipson dada, अब मैं उसको भी नहीं छोड़ूंगा। तो आओ दोस्तों, हम जल्दी से चलते हैं उस विलेन के पास और जाकर उसकी पुंगी बजा देते हैं। पोपो। अरे दोस्तों, ये गाड़ी पर चाइनीज में क्या लिखा है कि मोमोज बॉस को मारने वाले हम तुझे सबक सिखाएंगे। हाँ, ये तो सच्ची में बहुत ज्यादा गुंडागर्दी फैला रहे हैं। उन्होंने मुझे चैलेंज दिया है और अब वो लोग आकर मुझे ढूंढे, उससे पहले ही मैं उनके पास पहुंच जाऊंगा। तो चलो हम लोग जल्दी से उस Mafia boss को पीटने चलते हैं, लेकिन हम बॉस के पास तो पहुंच ही जाएंगे। आप जरा रास्ते में इस सिटी की खूबसूरती को तो देखो, ये नया Mafia city तो क्या मस्त है रे बीड़ू। मगर यहाँ तो एम्बुलेंस भी घूम रही है। गाइस, अब तो इस बॉस को सबक सिखाना ही होगा। तो मैं अपनी इस गाड़ी को जल्दी से उसकी मंजिल की तरफ ले चलता हूँ, कहीं ऐसा ना हो कि हमारा इंतजार करते करते ही वो बॉस पागल हो जाए।
आज तो उस नीले पकौड़े की पुंगी बजा देंगे जिसने हमारे मोमोज बॉस का मोमोज फाड़ दिया।
गाइस, यहाँ तो बहुत ही ज्यादा गुंडे हैं, लेकिन ये इस तरफ से क्यों आ रहे थे? चलो जाकर देखते हैं। हो ना हो गाइस, देखो यहाँ पर भी यही वाली कार खड़ी है। मुझे तो लगता है कि यहीं पर कुछ गड़बड़ होगी। तो चलो हम लोग जल्दी से अंदर जाकर पता लगाते हैं कि यहाँ पर क्या चल रहा है।
ओए Rope hero, खबरदार, तू हमारे बॉस से लड़ने आया है।
तेरी ऐसी की तैसी। चलो ये तो गया और अब हम भी चलते हैं अंदर। गाइस, ये जगह तो बहुत ही बढ़िया और शानदार है।
हाँ हाँ, नीले पकौड़े तेरे टुकड़े करूंगी थोड़े थोड़े।
गाइस, मुझे तो लगता है यही नया बॉस है, तो आओ इससे थोड़ा मुक्का लात करते हैं।
खबरदार Rope hero, मैं बॉस नहीं बॉस की अम्मा हूँ और आपका बड़ा सा चुम्मा हूँ।
ओए माँ, इसने तो पप्पी से प्राण ले लिए, मगर एम्बुलेंस वालों ने मुझे बचा लिया।
और Rope hero, तुम कितना ज्यादा खाते हो, खा खा कर इतना मोटे फुटबॉल हो गए हो, इसको खींचने के लिए कोई क्रेन मंगवाओ। वाओ दोस्तों, इन हॉस्पिटल वालों ने तो मुझे बचा लिया और वो नई बॉस तो बहुत ही ज्यादा पावरफुल थी, तो मैं क्या करूं? अब तो मेरे पास ज्यादा लाइफ भी नहीं बची है, तो मैं अब ऐसा करता हूं, मिलिट्री बेस में जाकर मिलिट्री वालों से हेल्प मांगता हूं। तो मैं इनकी एक एम्बुलेंस लेकर जल्दी से जाता हूं मिलिट्री बेस की तरफ, क्योंकि अब सोल्जर ही सिर्फ मेरी मदद कर सकती हैं, क्योंकि जब भी हमारे देश में मुसीबत आती है तो मिलिट्री वाले ही आकर सबकी मदद करते हैं। तो दोस्तों एक बार अपनी आर्मी के लिए कमेंट बॉक्स में लिख दो जय जवान जय किसान। और देखो फ्रेंड्स, ये रहा मिलिट्री बेस और ये रहा उनका हेलीकॉप्टर। गाइस, जब हम मिलिट्री बेस वालों का हेलीकॉप्टर ऐसे ही लेकर जा सकते हैं तो उनका टाइम क्यों वेस्ट करना, क्योंकि मिलिट्री वाले तो हमेशा ही कुछ ना कुछ जरूरी काम कर रहे होते हैं। तो मैं यहीं से खींच खींच कर हेलीकॉप्टर को बाहर निकाल लेता हूँ। हा हा हा, लो दोस्तों, ये हेलीकॉप्टर तो बाहर आ गया। तो मैं जल्दी से इसको सीधा करके इसके अंदर बैठ जाता हूँ और अब इस हेलीकॉप्टर को लेकर चलेंगे हम नए चाइनीज बॉस के पास। ही ही ही, अब तो किसी को पता ही नहीं चलेगा कि मिलिट्री बेस के हेलीकॉप्टर में Rope hero बैठा है। तो ठीक है मिलिट्री वालों, अपना काम करते रहो। गाइस देखो यहाँ पर तो कितनी बड़ी टनल है और वो दिख रहा चाइनीज बॉस का मेंशन। तो चलो जल्दी से जाकर चाइनीज बॉस के साथ पंगा लेकर दंगा करते हैं।
ओ तेरी सासू की नीले पकौड़े तो फिर से आ गया।
तेरी ऐसी की तैसी, रुक तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। और अब की बार मैं अकेला नहीं आया, अपने साथ में मिलिट्री वालों का हेलीकॉप्टर भी लाया हूँ। इसकी तेज हवाओं से तो सूखे पत्तों के जैसे उड़ जाएगी और कोने में खड़ी हुई फड़फड़ाएगी, जमीन पर अपनी नाक रगड़ाएगी, तभी तेरी अकल ठिकाने पर आएगी, क्योंकि आज प्यारी जीडी फैमिली तुझे सबक सिखाएगी। अब कहाँ छुप गई हो, जरा अपना चांद सा मुखड़ा तो दिखाओ और ये लो गोली खाओ। ठा ठा ठा। OMG दोस्तों ये क्या है, मैं तो इसके पार भी नहीं जा पा रहा। देखो इस चाइनीज बॉस ने तो यहाँ चारों तरफ शील्ड बना दी है।
ओए नीले पकौड़े, मैं तुझे आखिरी चांस दे रही हूँ, यहाँ से जान बचा के चला जा, वरना आज तू नहीं बचेगा।
हा हा हा, देखो दोस्तों चूहिया शेर को चैलेंज कर रही है, कोई इसको समझाओ। और मुझे तो लगता है कि अब ये गई।
वैसे कुछ भी कहो गाइस, इस चाइनीज बॉस को हराना तो बहुत ही मुश्किल था, लेकिन आपकी मदद से हमने इसको भी चुटकियों में हरा दिया। तो मैं जल्दी से हेलीकॉप्टर को यहीं पर लैंड कर देता हूं और जाकर देखते हैं कि हमें बॉस को हराने के लिए क्या इनाम मिला। और देखो, इस खतरनाक बॉस को हराने के लिए तो हमें मिले हैं पूरे पांच रुपए। ये तो कंजूस बॉस थी। और देखो ये कौन खड़ा है। अरे भैया जी आप कौन हो?
Rope hero, मैं हूँ लट्टू सिंह और तुमने मुझे चाइनीज बॉस के चंगुल से आजाद करवा दिया है, इसलिए तुम्हारा बहुत बहुत थैंक यू है जी।
ये सब तो ठीक है, लेकिन तुम इतना घूम क्यों रहे हो?
Rope hero, मुझे गोल गोल घूमना बहुत पसंद है, इसलिए तो सब मुझे प्यार से लाटू सिंह कहते हैं।
ओहो हो, वेरी गुड। तो ठीक है, अब तुम यहीं पर घूमते रहो, मैं तो चला। लेकिन दोस्तों ये आर्मी वाले इधर ही क्यों भागे भागे आ रहे हैं?
वो हमारा हेलीकॉप्टर मिल गया चिंटू, हेलीकॉप्टर मिल गया। तो चलो अब जल्दी से इसको चुराने वाले चोर को भी पकड़ते हैं।
दोस्तों ये आर्मी वाले हमें पकड़े उससे पहले ही हम यहाँ से नौ दो ग्यारह हो जाती हैं। क्या मस्त सोचा ना मैंने। वाह दोस्तों, हमने सांप भी मार दिया और लाठी भी नहीं टूटी। प्यारे दोस्तों, अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हो तो इसका मतलब आपको वीडियो भी अच्छी लगी है, तो प्लीज जल्दी से लाइक वाले बटन को भी दबा दो। और आपको इस वीडियो का सबसे अच्छा पार्ट कौन सा लगा जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब वाले लाल बटन को दबाकर ग्रे कर दो। तो अब हम जल्दी से मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, लव यू सभी को।